स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। BARC Bhabha atomic research centre की तरफ से 4374 पोस्ट पे जो वैकेंसीज आई थी उनका ऑनलाइन फॉर्म यहाँ पे फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है 24 अप्रैल 2023 को। एंड उसी के बारे में आज यहाँ पे पूरा एक वीडियो आपको मिलेगा, कैसे आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं अपने ही मोबाइल फ़ोन से। स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस देखेंगे एंड आप लोग भी अपने मोबाइल फ़ोन से अपना फॉर्म आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन से लेके प्रिंट तक का पूरा प्रोसेस इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। वैकेंसीज़ की बात करें तो यहाँ टोटल पाँच पोस्ट की वैकेंसीज़ हैं। टेक्निकल ऑफिसर सी की, scientific assistant B, technician B, category one stipendiary और कैटेगरी टू स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग की पोस्ट है। यहाँ पे हम लोग इस वीडियो में कैटेगरी टू स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग जो उनतीस सौ छियालीस पोस्ट पे वैकेंसी आई है आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए, उस फॉर्म के बारे में कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप जानकारी देखेंगे। आप लोग इसी तरीके से बाकी पोस्ट के लिए भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। प्रोसेस सभी का सेम है, क्योंकि अभी अब अगर आप देखेंगे वन टाइम रजिस्ट्रेशन से लेके लास्ट तक का ऑप्शन सेम है, बस लास्ट में जब पोस्ट है ना वहाँ अप्लाई करने वाला जो प्रोसेस है वो आपको थोड़ा सा डिफरेंट देखने को मिलेगा। एलिजिबिलिटी कंडीशन आप सबने देख ली होगी, वीडियो हमने पहले ही बना दिया था, अगर आपने नहीं देखा है तो वहाँ से जाके उसको चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। यह है Official Website का लिंक जहाँ से आप जो है जा सकते हैं अप्लाई करने वाले ऑप्शन पे। आप देख सकते हैं बाईस मई 2023 लास्ट डेट है। यहाँ लिखा है click here to apply online. जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से BARC online exam का एक पेज जो है ओपन हो जाएगा। इसमें ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वन टाइम रजिस्ट्रेशन का, ठीक है। 24 अप्रैल से फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। देखिए नीचे स्टेप्स दिए हैं। सबसे पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन है, then आपको फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है, फिर आपका सेकेंडरी रजिस्ट्रेशन है, फिर आपकी एप्लीकेशन फ़ी पे करना है जिनको मतलब जिन कैंडिडेट्स की लगेगी उन्हें, एंड फिर आपको अपना एप्लीकेशन जो है वो फाइनल प्रिंट कर लेना है यहाँ पे, ठीक है। यही आपका यहाँ पे प्रोसेस है। एंड इसमें एक हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया, आप लोग जब चाहें तो इस पर कॉल भी कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड साथ में बेल आइकन को भी हिट कीजिएगा और वीडियो को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसी सभी अपडेट के लिए हमारे साथ आप टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। Tech study ITI Telegram channel का नेम है, डिस्क्रिप्शन में लिंक हमने दे दी है। ट्विटर पे एक एज बढ़ाने का कैंपेन भी चल रहा है, तो ट्विटर पे आप फॉलो करके जो हमने ट्वीट किया है एक, उसको आप लोग रिट्वीट भी कीजिएगा। तो आइए सबसे पहले क्लिक करते हैं वन टाइम रजिस्ट्रेशन पे। वन टाइम रजिस्ट्रेशन पे जैसे आप क्लिक करेंगे इसमें एक चीज़ ऑप्शन आपको मिलेगा, काइंडली यूज़ लैपटॉप या पीसी फॉर रजिस्ट्रेशन। अब आप सोच रहे होंगे मोबाइल से कैसे भरेंगे फॉर्म, तो इसका भी हम तरीका आपको यहाँ पे बताएंगे। जिस तरह से हमने आपको यहाँ सेटिंग में दिखाया ना, आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है, यहाँ डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन मिलता है ना, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे देखिए आपके सामने जो पेज है ये इस तरह के मोड में ओपन हो जाएगा। अब आप फॉर्म भर सकते हैं मोबाइल से भी, ठीक है। 20 मिनट का यहाँ आपको टाइम मिलता है उसी में, नहीं तो आपका सेशन क्लोज हो जाएगा, फिर से आपको लॉगिन करना पड़ेगा। तो आइए सारी डिटेल यहाँ पे वन टाइम रजिस्ट्रेशन की फिल कर लेते हैं। पहले आपका नाम है, ठीक है, फर्स्ट नेम है, मिडिल नेम, सर नेम है। तो अगर फर्स्ट नेम सिर्फ है तो सिर्फ फर्स्ट नेम लिखिएगा, आपको मिडिल नेम या सर नेम लिखने की ज़रूरत फिर नहीं रहेगी।
यहाँ पे जब कैटेगरी वाली ऑप्शन आएगा, कैटेगरी आप जब यहाँ पे फिल करेंगे, देखिए अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से हैं तब तो आपसे यहाँ पे कोई और डिटेल नहीं मांगी जाएगी, लेकिन इन केस आप OBC, SC, ST category से हैं तो आपसे देखिए यहाँ पे कुछ ना डिटेल्स मांगी जाएंगी। जैसे आपकी नेम ऑफ कास्ट, आपके कास्ट सर्टिफिकेट जो सेंट्रल गवर्नमेंट वाला होता है उस पर लिखी होती है, उसको आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। फिर आपसे यहाँ कास्ट सर्टिफिकेट का नंबर भी पूछा जाएगा, उसे आपको मेंशन करना है। इशू डेट आपके कास्ट सर्टिफिकेट की क्या है उसे आपको भी यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा, कब आपका वो कास्ट सर्टिफिकेट जो है इशू हुआ है, ठीक है, वो भी आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। इसके बाद सीरियल नंबर, उस पर एक सेंट्रल लिस्ट के हिसाब से सीरियल नंबर होता है, उसे आपको मेंशन करना होगा, आपके कास्ट सर्टिफिकेट पर रहता है। आपका रिलीजन यहाँ पे क्या है, ठीक है, वो आपको मेंशन करना है। देन आपका स्टेट ऑफ डोमिसाइल, आप कहाँ के रहने वाले हैं, वो भी आपको इसमें मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग ज़रूर फिल कीजिएगा, इसलिए हम यहाँ पे जस्ट एक फिल करके इसको बता रहे हैं। इसके बाद आता है आपका एड्रेस की बारी। एड्रेस में आप लोग address line one, city, district, state, इतने मैंडेटरी फील्ड हैं, इनको आपको फिल करना है। अगर आपका परमानेंट व करस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो आप इस बॉक्स पे क्लिक कर देंगे इसको फिल करने के बाद। एड्रेस फिल कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर देन कंफर्म करना है मोबाइल नंबर को, क्योंकि उस पर ओटीपी आएगा लॉगिन के टाइम पे। अपनी ईमेल आईडी कंफर्म करनी ईमेल आईडी को, देन आपको आधार नंबर व आधार नंबर को री इंटर करना है कंफर्म करने के लिए। इस चीज़ को फिल कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पे अपनी एक लॉगिन आईडी बनानी है। लॉगिन आईडी आपकी अल्फ़ा न्यूमेरिक होनी चाहिए, ठीक है। जैसे जो आपका नाम है, चाहे तो आप नाम के साथ जो है कुछ यहाँ पे रख सकते हैं, वन टू थ्री रख के एक बार अवेलेबिलिटी यहाँ पे चेक कर लेते हैं। यस, ये अवेलेबल है, नीरज वन टू थ्री अवेलेबल है, तो हम इसी को रख के फर्दर जो है यहाँ पे कंफर्म करेंगे एक बार अपनी लॉगिन आईडी जो हमने बनाई है, ठीक। कंफर्म करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक लॉगिन पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड भी आपका कैसा होना चाहिए, मिनिमम एट करेक्टर का होना चाहिए, स्पेशल करेक्टर भी होने चाहिए, ठीक है, एक अल्फ़ाबेट, एक न्यूमेरिक करेक्टर भी रहना चाहिए। कैपिटल लेटर का यहाँ पे बाउंडेशन नहीं, बट आप चाहें तो रख सकते हैं। सब कुछ इंटर करने के बाद आप क्या करेंगे, एक बार O T R one time registration preview पे क्लिक करेंगे। जैसे आप प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे आपके सामने प्रीव्यू दिख जाएगा। एक बार इसको आप थोरोली चेक कर लीजिएगा, इसमें कोई मिस्टेक ना हो, क्योंकि बाद में फिर प्रॉब्लम हो सकती है। चेक करने के बाद अगर आपको लगता है सब कुछ सही है तो आई कंफर्म पे क्लिक करना है आपको। यहाँ जो आई कंफर्म वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है और फिर आपको सबसे नीचे मिलेगा O T R final submission, इस पर आपको क्लिक कर देना। अगर आपको लगता है कुछ मिस्टेक है तो आप एडिट पे क्लिक करके जाके बैक चेंज कर सकते हैं उसमें। जैसे आप फाइनल सबमिट करेंगे, यहाँ आएगा dear Neeraj, you have completed one time registration for BARC online application process. अब यहाँ पे आएगा क्लिक टू लॉगिन, आपको एक एसएमएस भी आ जाएगा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर। फिलहाल आपने जो रजिस्ट्रेशन आईडी अपनी क्रिएट की थी, लॉगिन आईडी और लॉगिन पासवर्ड, उसके थ्रू आप यहाँ पे आप लॉगिन कर लेंगे। जैसे यहाँ पे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे, अब आपके पास एक ओटीपी आएगा ईमेल व एसएमएस पे, उस ओटीपी को आपको एंटर करके वेरीफाई करना है, तब आपका यहाँ पे लॉगिन हो पाएगा। ओटीपी हमने एंटर कर लिया, जैसे वेरीफाई करेंगे, वेरीफाई करते ही आपके सामने देखिए पेज ओपन होगा। इसमें आपको फ़ोटो व सिग्नेचर अपलोड करना है, ठीक है। इसमें एक इंस्ट्रक्शन भी आपको दिख जाता है कि फ़ोटो कैसा रखना है। देखिए, या तो वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए या तो इस तरह का बैकग्राउंड होना चाहिए, इस तरह फ़ोटो आपकी दिखनी चाहिए।
इस तरह की नहीं, ठीक है, कि आपने साइड से लिया हो, ब्लर हो, आपने कैप लगाया हो, मास्क लगाया हो, ऐसी फ़ोटोज़ नहीं चाहिए। फ़ोटो का साइज़ यहाँ पे क्या रहेगा देख लीजिए, 165 इंटू वन ट्वेंटी फाइव, जो हाइट और विड्थ है वो दी गई है, सिग्नेचर की भी दी गई है। मैक्सिमम 20 से 50 के बी का, सिग्नेचर 10 से 20 के बी का होना चाहिए। अगर आप नहीं रिसाइज कर पा रहे हैं तो नीचे एक डिस्क्रिप्शन में एक आपको वीडियो मिल जाएगा कि फ़ोटो रिसाइज कैसे करें। आप अपने मोबाइल फ़ोन से आसानी से इस साइज़ का, इस के बी में फ़ोटो रिसाइज कर सकते हैं, किसी भी साइज़ का आपके पास फ़ोटो हो। इस तरह से फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद यहाँ पे आपको डिक्लेयर करना है, फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर जो है आप ही का है एंड रिसेंटली टेकन है। इसके बाद ये कोड यहाँ पे आपको एंटर करना है, यू वी एन डी आपको दिख जाएगा, ठीक है। आप लोग बहुत आसानी से मोबाइल फ़ोन से फॉर्म भर पाएंगे। बस वो एक स्टेप याद रखिएगा कि आपको क्या करना है, आपको वहाँ पे डेस्कटॉप मोड ऑन कर लेना है। जैसे आप ये अपलोड कर लेंगे, अब देखिए यहाँ पे आ गई वो सारी पोस्ट जिसमें आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ सावधानीपूर्वक चेक कर लीजिएगा आप किस में अप्लाई करने जा रहे हैं। जैसे मान लीजिए आप यहाँ stipendiary trainee category two fitter welder जो भी पोस्ट है ना जिस पे अप्लाई करने आप जा रहे हो। जैसे फिटर देखिए दो साल का ट्रेड है तो यहाँ पे टेंथ में सिक्सटी परसेंट आपका चाहिए, प्लस आपने फिटर से आईटीआई किया हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इन केस मान लीजिए आप वेल्डर से हैं तो क्या हो चाहिए आपका, टेंथ में सिक्सटी परसेंट चाहिए मैथ और साइंस सब्जेक्ट के साथ, एंड आपका आईटीआई होना चाहिए, साथ में वन ईयर का या तो अप्रेंटिसशिप होना चाहिए या तो वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब आप अप्लाई कर पाएंगे, जो भी आईटीआई के एक साल वाले ट्रेड हैं, ठीक है। इस चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो मान लीजिए आप स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग इलेक्ट्रीशियन में अप्लाई करने जा रहे हैं, तो इस पर क्या करेंगे, अप्लाई पे क्लिक कर देंगे सिंपली। जैसे आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे यहाँ आपकी ये प्रोफाइल एक बार ओपन हो जाएगी। अब आपसे यहाँ ट्रेड सर्टिफिकेट पूछा जाएगा। देखिए आपसे या तो आपने दो साल की आईटीआई की हो, या आपने दो साल की दसवीं के बाद अप्रेंटिसशिप की हो, या तो आपके पास एक साल का आईटीआई एक साल का अप्रेंटिसशिप हो, या आपने एक साल की आईटीआई और एक साल का आपके पास काम करने का एक्सपीरियंस हो। तो जो आपका जैसे इलेक्ट्रीशियन दो साल की आईटीआई है तो हम ये चूज़ करेंगे। मान लीजिए आप दसवीं के बाद दो साल का अप्रेंटिस किए हैं तो आप ये चूज़ करेंगे। मान लीजिए कोई कैंडिडेट वेल्डर से है, वो एक साल अप्रेंटिस भी कर चुका है, एक साल आईटीआई भी, तो ये चूज़ करेगा। एंड जो कैंडिडेट एक साल की आईटीआई किए होंगे और एक साल का काम करने का एक्सपीरियंस होगा वो लास्ट वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे। इसे आपको चूज़ करना है सबसे पहले। ये चूज़ करने के बाद आपसे यहाँ पूछा जा रहा है कि आपका यहाँ पे अगर कोई कैटेगरी है पीडब्ल्यूडी केस में आप येस या नो कर सकते हैं, तो इसको यहाँ पे नो कर देते हैं। क्या आप प्रेजेंटली कहीं एम्प्लॉयड हैं, अगर आप काम कर रहे हैं तो आप येस कर सकते हैं, अदरवाइज आप नो कर सकते हैं। अब आपसे सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे एजुकेशनल डिटेल पूछा जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ अपनी टेंथ जो साइंस एंड मैथ्स है उसको आपको करना है। देन आपको बोर्ड या कॉलेज का यहाँ नाम लिखना है, आप चाहें तो बोर्ड का भी नाम दे सकते हैं, ठीक है। मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, आपको कितने नंबर यहाँ पे मिले, ठीक है। मिनिमम सिक्सटी परसेंट चाहिए था, अगर उससे कम होगा तो आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे। देखिए हमने सिक्सटी परसेंट भर का यहाँ पे जानबूझकर भरा है, ठीक। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा वो पासिंग ईयर आपका क्या था एंड मंथ क्या था। तो पासिंग ईयर और मंथ जो है ना उसे आपको यहाँ पे मेंशन कर देना कि आप जब उसको पास किए थे उस टाइम का। सेम अब आपसे आईटीआई पूछा जाएगा, आईटीआई आपने इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में की है, ठीक, किससे की है, तो एनसीवीटी या जो भी आपका बोर्ड है वो आप दे सकते हैं। मैक्सिमम मार्क्स आपका कितना रहा वो आप दे सकते हैं, ठीक है। कितना नंबर उसमें से आपको जो है मिला है उसे आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। ठीक, टू इयर्स का कोर्स था वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे and passing year and month आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे अपना। ठीक है, ये चूज़ कर लेने के बाद आपका अगर कोई अदर है, यहाँ पे अदर क्वालिफिकेशन है तो आप दे सकते हैं, अदरवाइज़ आप आगे बढ़ सकते हैं। अब आपसे यहाँ एग्जामिनेशन सिटीज़ पूछे जाएंगे। सबसे पहला आपको प्रेफरेंस कहाँ देना है, जो प्रेफरेंस आपको लगे आपके आसपास है वो आप दे सकते हैं। सेकंड प्रेफरेंस आपको जो देना हो एंड थर्ड प्रेफरेंस, ये तीन चॉइस आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो सारी बड़ी सिटीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। इसके बाद आपको एक बार प्रीव्यू कर लेना है अपना एप्लीकेशन फॉर्म का कंप्लीट। प्रीव्यू में सारी डिटेल चेक कर लीजिए। जब सब कुछ आपको सही लगे तो आपको यहाँ पे I confirm पे क्लिक करना है एंड ये जो कोड है यहाँ पे नीचे ना, ये आपको क्या करना है, इंटर करना है। इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे फाइनल सबमिट कर देना है। अभी भी टाइम है, अगर आप बैक जाके एडिट करना चाहें तो कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ फाइनल सबमिट करेंगे, देखिए फाइनली आपका यहाँ पे सबमिट हो गया। एप्लीकेशन नंबर आपका यहाँ पे आ गया, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, आपको ये मेल भी आ जाएगा। आपने स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग पे अप्लाई किया है टी आर ट्वेंटी वन जो कि इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट है। ठीक है, यहाँ जैसे आप करेंगे क्लिक टू होम तो आप यहाँ होम पेज पे पहुँच जाएंगे और यहाँ आप देखेंगे ना तो आपको दिखाएगा भी। जैसे आप जाएंगे दोबारा, जैसे आप दोबारा लॉगिन करेंगे, आइए लॉगिन करके आपका स्टेटस दिखा देते हैं, कैसे एप्लीकेशन प्रिंट करना उसके बारे में भी यहाँ बात कर लेंगे। जैसे आप लॉगिन करेंगे, देखिए आप जहाँ लास्ट स्टेप पे थे ना, जहाँ आपने अप्लाई किया था, वहाँ आप आएंगे। जिस पोस्ट पे आप अप्लाई कर चुके हैं ना ऑलरेडी, वहाँ आपका दिखाएगा प्रिंट करने का ऑप्शन। ठीक है, जैसे यहाँ पे हमने किस में अप्लाई किया था, इलेक्ट्रिकल वाली पोस्ट में हमने अप्लाई किया था। ये देखिए आप, यहाँ हमने इलेक्ट्रीशियन वाली पोस्ट पे अप्लाई किया था ना, यहाँ देखेंगे आपको क्या ऑप्शन मिल रहा है, प्रिंट का ऑप्शन मिल रहा है, आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिल रहा है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे ये आपका एप्लीकेशन आपके पास प्रिंट आ जाएगा। इसका आप पीडीएफ जो है सेव कर सकते हैं। फीस पे करने का ऑप्शन रहेगा उनका, प्रिंट से पहले फीस पे करने का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप जाके क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग से पे कर सकते हैं फीस। यही पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस था। आप आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से आप अप्लाई कर पा रहे हैं फॉर्म, कोई दिक्कत नहीं हुई। बस आपको सिंपली गूगल क्रोम ब्राउज़र में ओपन करना है और यहाँ पे डेस्कटॉप साइट क्लिक कर देना है, तो बिना लैपटॉप बिना कंप्यूटर के आप ये फॉर्म फिल कर पाएंगे। तो अभी उम्मीद करते हैं आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से आसानी से फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक का पूरा ऑप्शन हमने आपको पूरा जो यहाँ पे प्रोसेस हमने आपको बता दिया है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना एंड सभी लोग फॉर्म भर लीजिए जल्दी जल्दी। सिलेबस का डिटेल वीडियो हम ला चुके हैं, उसको देख लीजिए और इसकी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। बाकी एज क्राइटेरिया के लिए हम लोगों ने आवाज़ उठाई है, अगर वो आवाज़ ऊपर तक पहुंचती है, उस पर कुछ अमल होता है तो हम उसकी भी अपडेट लेके आप सबके लिए ज़रूर आएंगे। Thank you, ख्याल रखिएगा अपना।